प्रसाद है बाइए इतना स्वाद इतना स्वाद की बता नहीं सकते देख लेजे आपे मामा भी बता रहे हैं कि अपना पूरा एक अंधन से आए हुए हैं देख सकते हैं कि कि अ दूर से आए हैं आप अपसे बाबा को जान रहे हैं वह दिनों से पहुंच गहां है आप लोग अच्छे होंगे सौस्त होंगे दोस्तों देखक यहां पे है इदर आपको पता चलिए हैं कि मैं कहां गया हूं यहां वागश्वर धाम जो आनेवाले हैं वादपूर में तरित पाली के पास हम लोग पहुच चुके है के पास पहुच चुका हूं और कल यहां पो आ जाएंगे आज हम लोगने यहां पर आ गए हैं यह देखने के लिए कि यहां पे कैसे कैसे सजाया गया है कैसे पंडाल लगाया गया है और सब आज आपको दिखाऊंगा इस वीडियो में पूरी तरह से आप देख करके मतलब मज़ा आ जाएगा आज जो जिनको हमेशा यूटूब पे देखते थे टीवी पे देखते थे उन्हें लाइब देखने का मौका मि पंडाल लगाया हुआ है नहीं देख पाएंगा उनको दिखायूंगा लाइब और बहुत हेवांचक मज़ा आएगा दोस्तों स्वागत है यहां पे हम लोग कूरे ब मतलब पूरे बिहारवाशी लोग उनका श्वागत करते हैं और आप लोग भी आनन ले सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पे विकाश रुधा ब्लॉक्स पे बने रहीएगा दोस्तों और आपको विकाश जी से मुलकात हो गया लेकिन रुधा जी से मुलकात अभी करते हैं बते हैं कैसे एक पर क्या वेत वेवस्ता हुई है है और आज कर आणे वाले अगर कल्म होंगे तो आज आपको यहां के साड़ी पता चल जाएगा लोग वीडियो बना कर के पूरे दिखाते और दें डाइंगे आपको ताकर कमी महसूस नहीं होने देंगे, किसी भी तरफ से दूर, नहीं आप आईए गा उसका पंडाल की तरफ आगे बढ़तेे हैं कैसे आप अब आज आपको दिखाते हैं आगे का वीडियो तो बने रही है दोष्थो हमारे साथ चलते हैं आगे जहां से बाबा प्रवचन देंगे जहां से बाबा कथा कहेंगे वह यहीं स्टेज है जहां में स्टेज के नजदीग आ चुके हैं काफी और यहां पर भव्य मतलब पंडाल की तैयारी की गई है जिसे देखने के बाद मन मोहित हो जा रहा है है मन अकर्शित हो जा रहा है इतना भव्य तैयारी किया गया है जिसको एक बार देखिएगा तो देखने के बाद हो तूड़ जा रहा है सब्सक्राइब दोकर लौग हम लोग दोफर के वहां पहुंचे हुए है तो आज पूरे दिन और पूरे राथ इसमें तैयारी चलेगे सिर्फ स्टेज को और पंडाल को सजाने का काम चलेगा पंडाल तैयार करने का काम चलेगा और फिर इधर से देख सकते हैं इतना बरा पंडाल जो भव्य पंडाल है जो आपको देख सकते हैं यहां पर बनाया गया है और इसमें मतलब दो से धाई अगर आना सोच रहे हैं तो बेधड़क आ सकते हैं किसी तरह कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को यहां रहने का और खाने पीने हर चीज का वेवस्था पूरी तरह से किया गया है जो सरे धालूओं को ध्यान में रख करके बड़े-बड़े अब और अगर दोर हैं उनको देखने में दिक्कत होगी अगर तो बड़े-बड़े प्रोजेक्टर लगाए गया है जो आराम से आप देख सकते हैं बहुत ही खुसी हो रही है बहुत ही खुसी हो रही है आपको क्या बताओं इस तरह का भव्य पंडाल आज तक नहीं देखा ड़ाई अगर आप भी आएंगे तो देख के शटी तरह जाएंगे कितने सारे पंडाल यहां पर बेवस्पा किया गया और यहीं बहुत प्रोजेक्टर जोकी लगाए गया है काफी यहां पर देख सकते हैं प्लेटेटर यहां पर लगाय हुआ है एक प्रोजेक्टर यहीं उदर दो तीन चार पात छे साथ आठ नौ दस दिगारह बारह अभी और सारे प्रोजेक्टर अभी लगाए जाएंगे अभी और भी इधर बैठने का इस पूरा इसना बैठने के वासा पूरा किया जा रहा है अभी आपको पूरे मैट लगा दिये गये हैं सारे पूरे पंडा नहीं हो कूलर की विवस्था है पंधे की विवस्ता है अच्छी लाइट की विवस्था आपको दिखाएंगे दोस्तों रात का भी मुझे जितना लाइट लाइट नका धिख रहा है कि तो uważ ओप पूरे व्लव्ह पेह दिल से यहां पर आए के लिए और यहां पर जो भी आएंगे उनका भव श्वागत किया जाएगा भी हार से भी है तो आप लोग आईए एक बारा करके यहां पर दर्सन जरूर करके जाएगे तो चलते हैं आगे देखाते हैं आपको आप कहां से आए हैं दर्भंगा जिला से यहां पर एक देख सकते एक स्रधालू जो है दर्भंगा जिला से आए हैं बाबा से बाबा का दर्शन करने के लिए जो कल होगा तो उसे पूछते हैं थोड़ा सा मतलब कैसे आए हैं कैसे इनको पता चला थोड़ा आपको कैसे पता मॉबाइल से पराचला तो आप बाबा को कब से जानते हैं तो यहां पर देख सकते हैं इनको मालूम है कि बाबा के पास आने से सारे दुख दर्ध जो होते हैं कम हो जाते हैं खितम होते हैं और उन्ही का मरलब दर्षन मातर के लिए वहां से जर्भंगाजीला से अमस्थिए और भी बहुत सारे जालू लोग जो है वह आयोए है बाबा के दर्षन के लिए बाबा वागेश्वार धाम वाले बाबा जो आ है उन्के दर्षन के लिए बहुत सारे धालू हैं और उनसे पूचते हो कहां से आए हैं और क्या उनके मन में लाल सा लेकर क्या है तील पूंजते उसे तो देखिए नंबस्ते मामा कहां से आपार हुए से आये हुए हैं देख सकते हैं कि कितने दूर से आये हैं तो पहले कब से जान रहे हैं और जैसे इनको पता चला कि यहां पर तरिपाली आ रहे हैं तो बाबा के दर्सन के लिए यह लोग पहुंचे हैं तो आप सारे लोग ज्ली बंगाल से भी से यह हैं पहुंचे हुए तो यहां से पता चला आपको घंवर के बऊठ पुराने भाक्त है कासत कथा देखते रहते उनका तो वीड़ियों से पता चल गया कि अदर्सन के लिए आ आप कब से बाबा को जान रहे हैं तो आप कब आये हैं और यहां पे किसी तरह का कोई दिक्कत आपको दर्शन के लिए ठीक है इनको लोगों का धन्यवाद बोलता हूं सब्सक्ति लोगों का धन्यवाद आपको सब्सक्राइब बिहार में वेलकम शौगत है तो ठीक है जो पर जो मूर्ती है इसका अस्तापना हुआ है जैसे बाकशोई बाबा नहीं उसक्तापना है जो है बजरंग बन्त करें बद्ध का फिराए हैं और यहां बड़ा शुक्त है सब्सक्राइब तेग्षक्ते हैं दोस्तों यहां पे भक्त जनों के लिए जो स्रधालों लोग आयोए उनके खाने का बेवस्था किया गया है फ्री अफक। जितना भी लहाखों लोग आएंगा उंट सब लोगों को खाने का बेवस्ता यहाँ पर किया गया है और छोड़ पर दैख लिजिये यहाँ पर दाल चावल सबजी हर तरह कचीज का बेवस्ता किया गया है बक्तों के लिए यहाँ पर आ बहुत ही श्रद्धा और प्रेम से खिलाया जा रहा है लोगों को यहां पर देख सकते हैं और यहां पर बैठ के आराम से खा सकते हैं जैसे देख रहे हैं चारे शरब धालू लोग बैठ करको खा रहे हैं और यहां पर किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं हो रहा है यहां पर लोगों को तो यहां पर दिखाते हैं यह खाना-एक प्रशाद के रूप में लोगँ थे लोग कहा रहे हैं तो यहां परकना बना ऐसे चावल है चणका डाल ए अच्छी सब्जी है तो आपके देख सेवा देने के लिए और अपना प्रशाद कर रही है और आपको जैसे बता रहे हैं जैसे देख लेजिए आपे मामा भी बता प्रशाद कर रहे हैं जो दूर दूर से आए हुए हैं अब सिर्फ बाबा के दर्सन के लिए यहां पर आए हुए हैं तो देख सकते हैं यहां पर आपका अंगाज जी महराज बाबा हैं जो बाबा बागेश्वर धाम के भक्त हैं और उनके स्वागत के लिए दर्शन के लिए यहां पर पहुंचे हुए हैं तो आप अपना परचे बदा यह क्या है यह हमें योग पढ़चारक हैं योगाचारे ह सुपिती के परचार परशार के बढ़ावा के लिए हम लोग भी है क्जाइब आपके लिए मता के आपके लिए आज है जा है जो अबलगों के लिए प्रोасाद बना है तो आपक में हम I am अभी प्रशाट बन तर रहा है बहुत कि टेस्टी है तो अब लोग यहां पर खाना खा लिए हैं इस वहां सा रिल्लैक्स कर रहे हैं खाना खाने के बाद अच्छा लग रहा है भूख लग गश्टा तो खाना खाने के बाद अब हम दो मंदिर के तरफ चलेंगे तो दोस्तों यहां पर हम आ चुके हैं मठ वाले मंदिर में यह मठ का मंदिर है जहां पर हम लोग पहुँच चुके हैं और आपको अंदर का दिखाते हैं कि मठ का क्या इसमें है कितने मतलब मूर्तिया किस तरह का लगा हुआ है किस तरह के बगवान के मूर्तियां इसके अंदर में हैं तो तुरा चलते हैं अंदर में देखते हैं और बनाते हैं आगे का वीडियो आपको दिखाते हैं और इधर देखिए यह एक इधर में बना हुआ है जो बहुत ही बेख स्रधालू लोग अबाबा के दर्शन के लिए बिस्राम कर रहें यहाँ पे बहुंती अच्छी वेवस्था की गई है मठ के द्वारा यहां पे लोगों को खहरने का घाने का सोने का आराम करने कर विवस्था किया गया है तो हम लोग अंदर में चलते हैं डेखते हैं जो है तो अमर्ट का अंदिर का यह गेठ और है और कि इस्क्राइभ नंदर कर रहे हैं अपनो चलते हैं आगे में यहां पे सफाई यहां लोग आराम कर रहे हैं अँ, ने भक लोग आराम कर रहे हैं कि थालू लोग जितने भी आराम कम कर कि इतने अच्छी विवस्ता यहां पे खरने का आराम कर रहें और इधर में आये तो कुछ मूर्तियां तुढ से पूस्ते कहां से याए है तो तो एक से धालू देख रहे हैं तो कहां से आये हैं आप बबा कुछास तो तो आपको और कब पता चला था या वाद है लिए चैनल आ रहा है तो भाइप सब्सक्राब चूले सलेrãoर Smar scene लिए उन्जाइब हैं उस सब्सक्राइसाद और सने जब तक बबावा रहेंगे और यह भी आप पे रहे बाएने थिएLife और यहां पर रहने में कोई दिखत नहीं है और यहां पर साथ का लिए बहुत भूँत धन्यवाद आपको भी तो यहां बजाए सब्सक्राइब कोई दिखत नहीं है सब्सक्राइब कर रहे हैं और इस फावन धर्ती का और भी भाग मतलब पर चला गया है पहले से तो यह मत था ही अब और फेमस हो जाएगा बाबा वागेश्वा धाम के आने से तो अभी यहां पर देख सकते हैं जो मेन मंदिर का गेट है वो अभी दोफर का टाइम है इसलिए बंद हो गया है क्योंकि यह खुलने का और बंद होने का टाइमिंग है इसलिए हम पूरा अंदर का मुर्ती आपको दिखा नहीं सकते हैं कि क्या है लेकिन आगे में अगर मौका मिलेगा तो जरूर दिखाएंग दोस्तों अब हम लोग चल रहे हैं यहां से निकल रहे हैं तो प्रेंट वीडियो कैसा लागा जरूर बताएं लाइफ करें वीडियो को कमेंट करें और सेयर करें इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा इतने से ज्यादा ज्यादा सर्थालूओं के पास यह वीडियो पहुंच आप शेयर करें इसको और चैनल पर अगर नए है अभी तड़ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जय हिन दोस्तों